Good morning to all of you. स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा 2022 के लिए जो Vidyasagar Publication के द्वारा जो Gyan Bindu GS academy का जो Practice Set है उस Practice Set को हम लोग देख रहे हैं। और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Practice Set नंबर 5। इससे पहले चार Practice Set जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम में जाकर आप सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सत्य है, यह आपको बताना है। कह रहा है विनय पिटक में संघ संबंधी नियम तथा आचार संबंधी शिक्षाओं का संग्रह है, ये बिल्कुल सही है। आप लोग पढ़े होंगे त्रिपिटक, त्रिपिटक में बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन है, उसी को तीन भागों में विभाजित किया गया है, विनय पिटक, सूत्र पिटक और अभिधम्म पिटक, जिसमें विनय पिटक में संघ संबंधी नियम तथा आचार संबंधी शिक्षाओं का जो है वो संग्रह है। आगे कह रहा है अभिधम्म पिटक में बौद्ध धर्म के दार्शनिक सिद्धांतों का संग्रह है, ये भी बिल्कुल सही है। और फिर कह रहा है सूत्र पिटक में बौद्ध धर्म के धार्मिक सिद्धांत तथा धर्मोपदेश का संग्रह है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ एक दो और तीन तीनों जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये मैथ्स का क्वेश्चन है और सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी छः हजार रुपये। नेक्स्ट है कि मौर्यों के द्वारा निर्मित सुदर्शन झील की मरम्मत पर्णदत्त एवं उसके पुत्र चक्रपालित ने करवाया था। पर्णदत्त जो था वो किसका गवर्नर था? तो पर्णदत्त जो था वो स्कंद गुप्त का गवर्नर था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, स्कंद गुप्त का गवर्नर था। देखिए जो आप लोग एक पढ़े होंगे जूनागढ़ अभिलेख, जूनागढ़ अभिलेख से ही यह पता चलता है कि स्कंद गुप्त का जो गवर्नर था पर्णदत्त और उसके पुत्र चक्रपालित ने मौर्यों के द्वारा जो निर्मित सुदर्शन झील था उसका मरम्मत करवाया था। और यही जूनागढ़ अभिलेख से यह भी पता चलता है कि हूनों की पराजय का जिक्र जो है वो किया गया था, लेकिन इसी का एक भीतरी अभिलेख था जिसमें हूनों के साथ केवल युद्ध का वर्णन किया गया है, परिणाम का नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है। इल्तुतमिश ने राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित किया था, यह बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कि इल्तुतमिश को गुलाम का गुलाम कहा जाता है, यह भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ एक और दो दोनों जो है वो सही है। इल्तुतमिश की अगर बात करते हैं तो इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इल्तुतमिश जो है वो एक तुर्का तुर्क ए चिहलगानी चालीसा दल के नाम से एक संगठन की भी स्थापना किया था और साथ ही साथ इसने शुद्ध अरबी सिक्के का प्रचलन भी करवाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह दिन। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि अमीर खुसरो जो था वो किस सूफी संत का शिष्य था? तो अमीर खुसरो जो था वो निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी निजामुद्दीन औलिया। और निजामुद्दीन औलिया जो थे वो बाबा फरीद के शिष्य थे। निजामुद्दीन औलिया की अगर बात करते हैं तो ये दिल्ली के सात सुल्तानों का कार्यकाल देखा था। इन्हें महबूब इलाही और सुल्तान उल औलिया की उपाधि भी दी गई थी। निजामुद्दीन औलिया से एक चीज़ और याद रखिएगा, निजामुद्दीन औलिया जो था वो अमीर खुसरो को तुर्क अल्लाह की उपाधि दिए थे। नेक्स्ट है कि औरंगजेब ने किस वर्ष जजिया कर को पुनः लागू किया था? तो औरंगजेब जो है वो 1679 में जजिया कर को पूरा लागू किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 1679 में। औरंगजेब से याद रखिएगा, औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता है। औरंगजेब जो था वो दो बार राजाभिषेक करवाया था। पहली बार सोलह सौ अंठावन में आगरा में अपना राजाभिषेक करवाया था और दूसरी बार बार जब देवराई के युद्ध में दारा शिकोह को पराजित करने के बाद दिल्ली में 1659 में अपना राजाभिषेक जो है वो करवाया था। औरंगजेब जो था वो सिखों के नौवें गुरु तेज बहादुर की हत्या दिल्ली में करवा दिया था। इसने बीबी का मकबरा जो है वो औरंगाबाद महाराष्ट्र में बनवाया है। इसने 1686 में बीजापुर और 1687 में गोलकुंडा को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लेता है। और सबसे ज़्यादा हिंदू मनसबदारों की संख्या जो थी वो औरंगजेब के समय में ही थी। फिर लास्ट में जाकर 1707 ईस्वी में अहमदनगर के पास औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर एट और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी पाँच प्रतिशत। आगे है कि सिक्किम का विलय जो है वो ब्रिटिश भारत में किस गवर्नर जनरल ने किया था? तो यह किया था लॉर्ड डलहौजी ने। और कब किया था? 1850 में सिक्किम का विलय किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Lord Dalhousie ने। लॉर्ड डलहौजी के समय में ही द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, पंजाब का विलय और तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था। डलहौजी जो था वो व्यापकता का सिद्धांत लागू किया था। डलहौजी से ने ही शिक्षा से संबंधित वुड डिस्पैच को लागू किया था। इसी के समय में भारत में पहली बार रेल चलाई गई थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। अठारह सौ चौवन ईस्वी में इसने पोस्ट ऑफिस एक्ट डाक टिकट का प्रचलन किया था और डलहौजी के समय में ही भारतीय नागरिक सेवा में नियुक्ति हेतु पहली बार प्रतियोगिता परीक्षा की भी शुरुआत की गई थी। और डलहौजी जो सबसे ज़्यादा याद किया जाता है वो व्यापकत्व के सिद्धांत के लिए याद किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है लाला लाजपत राय के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो लाला लाजपत राय के राजनीतिक गुरु थे गुरु मैजनी इटली के। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Gopal Krishna Gokhale से याद रखिएगा यह महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। चितरंजन दास से याद रखिएगा यह सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे। और दादा भाई नौरोजी से याद रखिएगा ये बाल गंगाधर तिलक के राजनीतिक गुरु थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, कह रहा है कि किसका मिलान गलत है यह आपसे पूछ रहा है। सत्यशोधक समाज ज्योतिबा फूले, ये बिल्कुल सही है। सत्यशोधक समाज की स्थापना महाराष्ट्र में जाति सुधार आंदोलन को लेकर ज्योतिबा फूले ने किया था। जस्टिस आंदोलन एनसी मुदलियार, ये भी सही है। जस्टिस आंदोलन जो था वो मद्रास के क्षेत्र में NC Mudaliar, P Tyagaraj, T M Nair के नेतृत्व में हुआ था। बाइकुम आंदोलन त्यागराज, ये गलत है। बाइकुम आंदोलन जो है वो केरल में छुआछूत परंपरा के विरुद्ध हुआ एक आंदोलन था, जिसके नेतृत्वकर्ता नारायण गुरु और एन कुमारन थे, तो ये गलत है। फिर है गुरुवायूर सत्याग्रह पी सुब्रमण्यम, ये सुमेलित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कह रहा है कि शंकराचार्य के द्वारा स्थापित गोवर्धन पीठ जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो देखिए गोवर्धन पीठ अगर पूछेगा तब उड़ीसा में स्थित है, शारदा पीठ पूछेगा तो द्वारिका गुजरात में स्थित है, और ज्योतिर्मठ पूछेगा तो बद्रीनाथ उत्तराखंड में स्थित है। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Orissa. Next question कह रहा है कि बेसर शैली जो है वो किसका मिला जुला रूप है? तो बेसर शैली जो है वो द्रविड़ शैली और नागर शैली का मिला जुला रूप है, और यह विन्यास में द्रविड़ शैली तथा रूप में नागर शैली के समान है और इसको चालुक्य शैली के नाम से भी जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी द्रविड़ शैली और नागर शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए तेईस दशमलव दो प्रतिशत। आगे है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कह रहा है कि किस एक्ट के तहत कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी? तो सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट आता है इसी के माध्यम से कलकत्ता में सत्रह सौ चौहत्तर में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जाती है, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा एम्पे और उनके अतिरिक्त तीन अन्य न्यायाधीश भी थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। इस एक्ट से और भी याद रखिएगा, इसके द्वारा ही पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता दी गई। इसके द्वारा केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दिया गया और इसके तहत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार और रिश्वत लेना जो है वो प्रतिबंधित कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है, अच्छा ये मैथ्स का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी एक प्रतिशत का हानि। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी सिक्स प्रतिशत। नेक्स्ट है कि संविधान सभा के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित किया गया था? तो संविधान सभा के सातवें अधिवेशन में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी सातवें अधिवेशन में। संविधान की अगर बात करते हैं तो भारतीय संविधान जो है वो संविधान सभा के द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृत और अंगीकृत और अधिनियमित हुआ था, लेकिन 26 जनवरी 1950 से पूर्ण भारतीय संविधान को लागू किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, कह रहा है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि किसी अन्य देश की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने पर भारत की नागरिकता जो है वो स्वयं समाप्त हो जाएगी। यह कहा गया है अनुच्छेद 9 में। अनुच्छेद 9 यही तो कहता है कि आप अगर किसी अन्य देश की नागरिकता स्वेच्छा से ग्रहण कर लेते हैं तो भारत की नागरिकता जो है वो स्वयं समाप्त हो जाएगी। क्यों? क्योंकि भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 9। भारतीय संविधान का आप लोगों को याद होगा भाग 2, जिसमें अनुच्छेद 5 से लेकर 11 तक नागरिकता के संबंधित जो है वो प्रावधान जो है वो दिया गया है। अनुच्छेद 9 हम लोग देख ही लिए। अनुच्छेद 10 में क्या है? अनुच्छेद 10 में है कि किसी नागरिक की नागरिकता का अधिकार संसदीय विधान के अलावा किसी अन्य रीति से नहीं छीना जा सकता है। अनुच्छेद 11 की बात करते हैं तो अनुच्छेद 11 में कहा गया है कि नागरिकता से संबंधित विधान बनाने की शक्ति जो है वो संसद को होगी। और अनुच्छेद 8 की बात करते हैं तो इसमें यह कहा गया है कि भारत के बाहर रहने वाले भारतीय मूल के व्यक्ति की नागरिकता की बात इसमें कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, कह रहा है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है वो यह कहता है कि किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जा सकता है। यह कहता है अनुच्छेद 20। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 20। अगर और ऑप्शन अनुच्छेद 20 में ही आप लोग पढ़े होंगे कि अपराधों के लिए दो स्थिति के संरक्षण में संबंधित प्रावधान जो है वो किए गए हैं। और ऑप्शंस की बात करते हैं, अगर अनुच्छेद 19 की बात करते हैं तो इसमें छह प्रकार की स्वतंत्रता का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण की बात कही गई है और अनुच्छेद 22 में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध में संरक्षण की बात जो है वो कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C 10 kilometre per hour. Next है कि आ, किसी भी राज्य के विधान परिषद में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो देखिए किसी भी राज्य के विधान परिषद में अधिकतम सदस्य संख्या जो है वो विधानसभा सदस्य की कुल संख्या के एक बटा तीन से अधिक नहीं रहेगी और विधान परिषद की न्यूनतम संख्या जो है वो 40 वर्ष निर्धारित की गई है और विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु जो है वो 30 वर्ष निर्धारित की गई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए विधानसभा सदस्य की कुल संख्या के एक बटा तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बारह हजार चार सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 24 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 9। आगे है कि अंतर्राज्यीय परिषद का गठन जो है वो किस समिति के सिफारिश पर किया गया था? तो अंतर्राज्यीय परिषद का गठन जो है वो सरकारिया आयोग के सिफारिश पर 1990 में अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी सरकारिया आयोग। देखिए संविधान का अनुच्छेद आप लोग पढ़े होंगे दो और यही संविधान के अनुच्छेद दो में यह व्यवस्था किया गया है कि राष्ट्रपति के आदेश के द्वारा अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किया जाएगा, जिसका मुख्य कार्य जो होगा वो केंद्र और राज्य के आपसी विवादों का समाधान करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। एक साइड घास के प्रकार दिए गए हैं और दूसरे साइड देशों के नाम दिए गए हैं। लानूज की अगर बात करते हैं तो ये वेनेजुएला के साथ मैच करेगा। पेयरीज की अगर बात करते हैं तो ये यूएसए के साथ मैच करेगा। पंपास की बात अर्जेंटीना और डाउन्स जो है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है? तो विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल जो है वो आटाकामा मरुस्थल है, जो कि दक्षिण अमेरिका में मुख्यतः उत्तर उत्तरी चिली में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए आटाकामा मरुस्थल। अगर हम बात और ऑप्शंस की करते हैं तो गोबी मरुस्थल की बात करते हैं तो यह एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है और यह जो है वो मंगोलिया एवं चीन में फैला फैला हुआ एक ठंडा मरुस्थल है। सहारा की अगर बात करते हैं तो यह अफ्रीका के उत्तरी क्षेत्र में स्थित विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है और यह एक गर्म मरुस्थल है। कालाहारी मरुस्थल की बात करते हैं तो कालाहारी मरुस्थल जो है वो बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका के क्षेत्रों में विस्तृत है, लेकिन इसका जो अधिकांश विस्तार है वो बोत्सवाना में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बैकाल झील जो है वो रूस और कजाकिस्तान में अवस्थित है, ये गलत है क्योंकि बैकाल झील जो है वो पूर्णतः रूप से रूस में ही अवस्थित है। फिर कह रहा है बालखस झील का अधिकांश भाग जो है वो कजाकिस्तान में अवस्थित है, ये बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 और इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 8। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है यह पूछ रहा है। भारत जो है वो विश्व में पांचवा सबसे बड़ा देश है, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि भारत जो है वो सातवां सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल के अनुसार। पहले नंबर पे रूस, दूसरे पे कनाडा, तीसरे पे यूएसए, चौथे पे चीन, पांचवें पे ब्राजील, छठे पे ऑस्ट्रेलिया, फिर सातवें पे भारत, आठवें पे अर्जेंटीना, नौवें पे कजाकिस्तान और दसवें पे अल्जीरिया। ठीक है, फिर कह रहा है भारत की तट रेखा की कुल लंबाई पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कि भारत की स्थल सीमा आठ पड़ोसी देशों से, ये भी गलत है क्योंकि भारत की स्थल सीमा जो है वो सात पड़ोसी देशों से मिलती है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार। तो यहाँ पहला और तीसरा गलत है, दूसरा सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, केवल दो सही है। आगे कह रहा है कि लघु हिमालय या हिमाचल हिमालय के अंतर्गत कौन सी पर्वत श्रृंखला जो है वो सम्मिलित है? तो धौलाधर है, पीर पंजाल भी है, महाभारत भी है, जास्कर नहीं है क्योंकि देखिए उत्पत्ति और संरचना के दृष्टि से जास्कर जो है वो बृहद हिमालय का भाग है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, एक, दो और तीन तीनों है। आगे है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, एक सौ पचास प्रतिशत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मैदान में नवीन जलोढ़ का निक्षेप जो है वो पाया जाता है? तो नवीन जलोढ़ का निक्षेप जो है वो खादर के मैदान में पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, खादर का मैदान। देखिए एक्चुअली खादर का मैदान जो है वो पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और असम में स्थित है और लगभग हर एक साल यह बाढ़ से प्रभावित होता है और इसी कारण इस मैदान में नवीन जलोढ़ का निक्षेप जो है वो पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर और इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, चार हजार रुपये। आगे है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, कह रहा है प्रायद्वीपीय नदियों के लंबाई के अनुसार घटता क्रम कौन सा सही है? तो लंबाई के अनुसार सबसे ज़्यादा होगा गोदावरी, फिर कृष्णा, फिर नर्मदा, फिर महानदी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। गोदावरी की लंबाई है लगभग चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, कृष्णा की लंबाई है लगभग चौदह सौ एक किलोमीटर, नर्मदा की लंबाई है लगभग तेरह सौ बारह किलोमीटर, महानदी की लंबाई है लगभग आठ सौ पंद्रह। आगे कह रहा है कि किसका मिलान गलत है, यह आपसे पूछ रहा है। तुलबुल परियोजना जम्मू कश्मीर बिल्कुल सही है, तुलबुल परियोजना जो है वो झेलम नदी पर जम्मू कश्मीर में ही है। सलाल परियोजना हिमाचल प्रदेश, ये गलत है क्योंकि सलाल परियोजना जो है वो चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। फिर है कोयना परियोजना, कोयना परियोजना कोयला नदी पर महाराष्ट्र में है, सही है। और निजाम सागर परियोजना भी जो है वो मंजीरा नदी पर तेलंगाना राज्य में है, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी 25.9। आगे है कि भारतीय स्वामित्व वाला प्रथम बैंक कौन था? तो अठारह सौ पैंसठ में जो इलाहाबाद में स्थापित होता है इलाहाबाद बैंक, वही भारतीय स्वामित्व वाला प्रथम बैंक था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Allahabad bank. आगे है कि भारत में जेंडर बजट जो है वो कब प्रारंभ किया गया? देखिए भारत में यहाँ पूछ रहा है जेंडर बजट होता क्या है। एक्चुअली जेंडर बजट के तहत सरकार जो है वो महिलाओं के विकास, कल्याण और सशक्तिकरण से संबंधित योजनाओं और कार्यक्रमों के लिए प्रतिवर्ष एक निर्धारित राशि की व्यवस्था करती है, उसी को जेंडर बजट बोला जाता है। और जेंडर बजट का जो सबसे पहले शुरू किया गया था वो उन्नीस सौ चौरासी में ऑस्ट्रेलिया में शुरू किया गया था और भारत में जो है वो दो हज़ार पाँच छः के बजट में जेंडर बजट का शुरुआत किया गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा एक कर जो है वो अप्रत्यक्ष कर है, यह आपसे पूछ रहा है। एक्चुअली अप्रत्यक्ष कर होता क्या है? तो वस्तुएं तथा सेवाओं पर लगाया गया एक ऐसा कर जिसके बोझ को स्थानांतरित किया जाना संभव होता है उसको अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। जैसे कि कस्टम हो गया, जीएसटी हो गया, ये सब क्या है, अप्रत्यक्ष कर है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी कस्टम शुल्क। नेक्स्ट है कि 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के अनुसार अवरोही क्रम में कौन सा सही है? तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व था बिहार का और न्यूनतम था अरुणाचल प्रदेश का, और बिहार के बाद पश्चिम बंगाल, फिर उसके बाद केरल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, बिहार के बाद पश्चिम बंगाल होगा, उसके बाद केरल होगा, ठीक है। बिहार का जनसंख्या घनत्व है ग्यारह सौ छः।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 8 किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, कह रहा है निम्नलिखित कोशिकांगों में से कौन जो है वो ईआर संश्लेषित मतलब एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम संश्लेषित पदार्थों का संचयन, रूपांतरण तथा पैकिंग कर कोशिका के कोशिका के अंदर एवं बाहर भेजता है। यह किसकी बात कर रहा है? यह बात कर रहा है गोल्गी बॉडीज की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी गोल्गी उपकरण। इसीलिए कोशिका का जो मुख्य बॉडी होता है, बॉडी अंग होता है, वो गोल्गी उपकरण ही होता है। अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो राइबोसोम से याद रखिएगा, राइबोसोम्स जो होता है वो प्रोटीन और आरएनए से मिलकर बना हुआ होता है और इसका मुख्य कार्य जो है वो प्रोटीन का संश्लेषण करना होता है, इसीलिए राइबोसोम को कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री भी कहा जाता है। अगर लाइसोसोम की बात करते हैं तो लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहा जाता है। और माइटोकॉन्ड्रिया की बात करते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया का खोज जो है वो रिचर्ड अल्टमैन के द्वारा किया गया था और इसको सेल का पावर हाउस भी कहा जाता है क्योंकि यहीं पर ऊर्जा के रूप में एटीपी का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, कह रहा है मास्ट कोशिकाएं, मास्ट सेल्स जो हैं वो पाई जाती है। तो देखिए मास्ट कोशिकाएं जो है वो संयोजी ऊतक जो कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं उसमें पाया जाता है। यह जो है वो कनेक्टिव टिश्यू के अवकाशी ऊतक में पाए जाने वाली कोशिका है और यह जो है वो कोशिका रुधिर वाहिनी के चारों तरफ पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए संयोजी ऊतक यानी कि कनेक्टिव टिश्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पार्श्व विभाज्योतकी ऊतक उत्तरदायी होता है। तो यह जो है मतलब ये इंग्लिश में इसको बोला जाता है लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और यह जो है वो मोटाई के वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी मोटाई के वृद्धि के लिए। वहीं एक होता है एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो कि पौधे की लंबाई को बढ़ाता है और एक होता है इंटरकैलोरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो कि वृद्धि होने के कारण अग्रभाग से हट जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 160 डिग्री। आगे है कि फंजाई के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सत्य नहीं है, यह पूछ रहा है। फफूंद जो है वो यूकैरियोटिक जीव है, ये बिल्कुल सही है। इसका जनन जो है वो बीजाणुओं द्वारा होता है, ये भी बिल्कुल सही है। फफूंद की कोशिका भित्ति जो है वो पैक्टोसेलुलोज की बनी हुई होती है, यह गलत है। देखिए फफूंद या कवक की जो कोशिका भित्ति होती है वो काइटिन की बनी हुई होती है, ना कि फैक्टोसेलुलोज की, तो ये तो गलत है। इनका शरीर जो है वो हाइफी का बना होता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि टीएमवी शब्द जो है वो संबंधित है, तो टीएमवी का फुल फॉर्म होता है टोबैको मोजेक वायरस, ठीक है, तो यह विषाणु से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, विषाणु से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ट्रेकिया के पीछे वायु नली कहाँ भागों में विभाजित होती है? तो ट्रैकिया के पीछे वायु नली जो है वो बांकई में दो भागों में विभाजित होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 51। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, न्यून कोण त्रिभुज। आगे है कि पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी शब्द का प्रयोग जो है वो किसने किया था? तो इकोलॉजी शब्द का प्रयोग जो है वो सर्वप्रथम रीटर ने किया था और इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग जो है वो सर्वप्रथम टेंसले ने किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, H Ritter के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे है क्वेश्चन नंबर 54, कह रहा है कि संख्या के आधार पर एक फल वाले वृक्ष का पिरामिड जो है वो कैसा होता है? तो संख्या के आधार पर एक फल वाले वृक्ष का जो पिरामिड होगा वो उल्टा होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि चिली सॉल्ट पीटर का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो चिली सॉल्ट पीटर का रासायनिक सूत्र होता है N A H, N A N N O three, N A N O three. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, के एन ओ थ्री क्या होता है? के एन ओ थ्री को हम लोग सोरा या सॉल्ट पीटर बोलते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं एन ओ एच, तो एन ओ एच को कास्टिक सोडा बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड। और K two S O four, L two S O four का होल थ्री इंटू में ट्वेंटी फोर एच टू ओ या फिटकिरी या पोटास एलम इसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे कह रहा है कि इनमें से कौन जो है वो ऑक्सीकारक तथा अपकारक दोनों है? तो H two O two, S O two, H N O three ये सब जो है वो ऑक्सीकारक और अपकारक दोनों है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, H two O two. Next question कह रहा है कि कौन सा जो है वो जटिल लवण का उदाहरण है। देखिए जटिल लवण किसको बोलते हैं? वैसा लवण जिसके में एक जटिल मूलक जो है वो उपस्थित रहता है और जो विलयन में भी अपना पृथक अस्तित्व बनाए रखता है उसी को जटिल लवण कहा जाता है। यहाँ पे ये तीनों जो है वो जटिल लवण का उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। आगे कह रहा है कि रेत के सूक्ष्म कणों का जल में होना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो यह जो है वो निलंबन का उदाहरण है, मतलब सस्पेंशन का उदाहरण है। देखिए निलंबन होता क्या है? निलंबन जो होता है वो एक विषमांग पदार्थ है जिसमें ठोस के छोटे छोटे कण जो है वो द्रव या गैस में घुलते नहीं हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए बालू जल का मिश्रण हो गया, कीचड़ युक्त जल हो गया, ये सब जो है वो निलंबन है। और निलंबन के ठोस कणों का जो व्यास होता है वो ten to the power minus five centimetre या इससे अधिक होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, निलंबन का। नेक्स्ट है कि किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है या किसका नियम है? तो यह ओम के नियम के अनुसार होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ओम के नियम के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, 10।
आगे है कि धारा की दिशा और उससे संबंध चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की जानकारी मिलती है। तो यह किससे जानकारी मिलती है? यह मिलता है मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम से। मैक्सवेल का जो दक्षिण हस्त नियम है वो यही कहता है कि यदि धारावाही तार के दाएं हाथ से इस प्रकार पकड़े कि अंगूठा तार से प्रवाहित धारा की दिशा बताए तो मुड़ी हुई उंगली जो है वो चुंबकीय बल रेखा की दिशा को बतलाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मैक्सवेल के दक्षिण हस्त नियम से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 63, कह रहा है तीन प्राथमिक रंग कौन से होते हैं? तो तीन प्राथमिक रंग होता है लाल, नीला और हरा, और यही तीनों रंग फिर आपस में मिलकर श्वेत प्रकाश का निर्माण करता है। आप लोग पढ़े होंगे लाल प्लस नीला मेजेंडा होता है, नीला प्लस हरा जो होता है वो क्यान या पिकॉक नीला बनाता है, लाल हरा जो है वो पीला बनाता है, एंड ऑल एंड ऑल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, लाल, नीला और हरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, कह रहा है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस जो है वो 29 जून को मनाया जाता है, पीसी महालनोबिस के जन्म दिवस पे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, 29 जून। जून से और भी कुछ डेट्स याद रखिएगा, जैसे 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस, 14 जून को विश्व रक्तदान दिवस, 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। तो यह सब कुछ जून से इंपॉर्टेंट डेज थे जो आप लोगों को याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे है निम्न में से कौन सा कथन जो है वो गलत है, यह आपसे पूछ रहा है। Chetan Bhagat making India awesome, ये सही है। चेतन भगत की पुस्तक याद रखिएगा, half girlfriend, two states, one Indian girl, one night at call centre, five point someone, three mistakes of my life, what young India wants, revolution 2020, ये सब जो है वो चेतन भगत की पुस्तक है। Arundhati Roy the God of small things, ये भी सही है। द अरुंधति रॉय से याद रखिएगा the God of small things और the Alberche of infinite justice. फिर है Nelson Mandela against the grain, ये गलत है। अगेंस्ट द ग्रेन जो है वो बोरिस येल्त्सिन की पुस्तक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Nelson Mandela से आप याद रख सकते हैं long walk to the freedom, the struggle in my life, ये जो पुस्तक है वो नेल्सन मंडेला की पुस्तक है। आगे कह रहा है इनमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है। असम राइफल्स की स्थापना 1935, यही गलत है। असम राइफल की स्थापना जो है वो 1835 में हुआ है, जिसका मुख्यालय जो है वो शिलोंग में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे कह रहा है कि चंद्रयान द्वितीय उपग्रह को किस प्रक्षेपण यान से प्रक्षेपित किया गया था? तो चंद्रयान द्वितीय को 22 जुलाई 2019 को प्रक्षेपित किया गया था G S L V M K third से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए बी। और इसमें ऑर्बिटर था, विक्रम लैंडर था और प्रज्ञान रोवर था, इसका इस्तेमाल किया गया था। और फिर बाद में जो लैंडर विक्रम था, इसी यही जो है वो सफलतापूर्वक लैंडिंग नहीं होने के कारण यह अभियान जो है वो पूर्ण रूप से सफल नहीं हो सका था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, कह रहा है जमीन से जमीन पर मार करने वाला कम दूरी का बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र कौन है? तो वो है पृथ्वी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पृथ्वी जो प्रक्षेपास्त्र है वो जमीन से जमीन पर मार करने वाला कम दूरी का एक बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र है, जिसका कि प्रथम परीक्षण जो है वो 1988 में चांदीपुर परीक्षण केंद्र से किया गया था। अग्नि की बात करते हैं तो अग्नि जो है वो जमीन से जमीन पर मार करने वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। त्रिशूल की बात कीजिएगा तो यह कम दूरी का जमीन से हवा में मार करने वाली प्रक्षेपास्त्र है। और आकाश की बात कीजिएगा तो यह जमीन से हवा में मार करने वाला मध्यम दूरी का बहुलक्ष्यीय प्रक्षेपास्त्र है। आगे कह रहा है कि मटर में मार्स रोग जो है वो किसकी कमी से होता है? तो मटर में मार्स रोग जो है वो मैग्नीज की कमी से होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मैग्नीज की कमी से। याद रखिएगा जस्ता की अगर बात करते हैं तो धान का खैरा रोग जो होता है वो जस्ता की कमी से होता है। कॉपर की अगर बात करते हैं तो नींबू में जो डाइबैक होता है और लिटिल लीफ जो रोग होता है वो कॉपर की कमी से होता है। बोरोन की अगर बात करते हैं तो फूलगोभी का जो ब्राउनिंग होता है और चुकंदर का जो हॉट रॉट होता है ये बोरोन की कमी से होता है। नेक्स्ट कह रहा है कि एक ही क्षेत्र में एक ही वर्ष में दो या दो से अधिक फसलों का एक क्रम में बोया जाना क्या कहलाता है? तो यह बहुफसली कृषि कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 72। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा ही हड़प्पा कालीन नगर जो है वो तीन भागों में विभाजित था? तो तीन भागों में विभाजित था धौलावीरा। धौलावीरा ही एक ऐसा नगर था जो कि तीन भागों में विभाजित था, दुर्ग, मध्यम नगर और निचला नगर। देखिए सिंधु घाटी की प्रमुख विशेषता ही उसका नगर निर्माण योजना था और जो नगर ग्रिड पड़ती थी वो उसमें सड़कें जो हैं वो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, ये देख ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए धौलावीरा। आगे कह रहा है कि किस राजा ने अवंती के शासक चंद्रप्रघोत की चिकित्सा के लिए अपने राजवैद्य जीवक को भेजा था? तो यह भेजा था जो हर्यक वंश का शासक था बिंबिसार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी बिंबिसार। बिंबिसार जो था वो महात्मा बुद्ध की सेवा में भी राजवैद्य जीवक को भेजा था और बिंबिसार जो था वो वैवाहिक संबंध स्थापित करके अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अश्वघोष, वसुमित्र तथा नागार्जुन जैसे विद्वान जो है वो किस शासक के दरबार में रहते थे? तो यह सब जो है वो कनिष्क के दरबार में रहते थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी कनिष्क के दरबार में। कनिष्क जो था वो 78 ईस्वी में अपना राज्यरोहण करता है और उसके उपलक्ष्य में एक संवत चलाता है जो कि शक संवत के नाम से जाना जाता है। कनिष्क की जो प्रथम राजधानी थी वो पुरुषपुर पेशावर थी और दूसरी राजधानी जो थी वो मथुरा थी। कनिष्क के शासनकाल में ही कश्मीर के कुंडलवन में चौथी बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था और कनिष्क जो था वो बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, कह रहा है सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में भारत की अस्थायी सरकार की स्थापना की थी, इसका मुख्यालय इसने कहाँ बनाया था? तो सुभाष चंद्र बोस जो थे वो 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में भारत की अस्थायी सरकार की स्थापना किया था और रंगून को इसका मुख्यालय बनाया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B Rangoon. Next है कि खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में गठित खुदाई खिदमतगार संगठन ने किस आंदोलन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो यह सबने अवज्ञा आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी सबने अवज्ञा आंदोलन। सबने अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत जो है वो 12 मार्च 1930 को गांधी जी के डांडी मार्च के साथ हुआ था। याद रखिएगा, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि डांडी मार्च में किस अमेरिकी पत्रकार जो है वो महात्मा गांधी के साथ था, तो उसका नाम था बेब मिलर। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुभाष चंद्र बोस जो है वो डांडी यात्रा की तुलना किससे किया था? तो डांडी यात्रा की तुलना जो है वो नेपोलियन के एल्बा से पेरिस यात्रा से किया था। साथ ही साथ याद रखिएगा यह जो खुदाई खिदमतगार है इसको लाल कुर्ती आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे है कि राष्ट्रपति की क्षमादान शक्तियां जो है वो किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो क्षमादान है अनुच्छेद 72 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। आगे कह रहा है कि दल बदल की स्थिति में अब कम से कम कितने सदस्यों द्वारा किसी अन्य दल में किया गया विलय की कानूनी तौर पर मान्य है? तो देखिए दल बदल की स्थिति में जो इक्यावनवां संविधान संशोधन हुआ है उसके बाद से कम से कम दो तिहाई सदस्यों के द्वारा किसी अन्य दल में किया गया विलय ही है जो कानूनी तौर पर मान्य है। यदि उसे कम सदस्य दल छोड़ने का फैसला करते हैं तो वो सदन के सदस्य नहीं रख सकते हैं और उन्हें जनता से पुनर्निर्वाचित जो है वो होना पड़ेगा। दल बदल संबंधी दसवीं अनुसूची जो है वो बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के द्वारा अंत स्थापित जो है वो किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी दो तिहाई सदस्य। नेक्स्ट है कि पंचायतों में आरक्षण से संबंधित प्रावधान जो है वो किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? तो पंचायतों में आरक्षण से संबंधित जो है वो दिया गया है अनुच्छेद 243 के डी में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, अनुच्छेद 243 के सी में क्या है? तो इसमें है पंचायतों की संरचना, 243 के ई में है पंचायत सदस्यों का कार्यकाल और 243 के आई में है राज्य वित्त आयोग का गठन। आगे कह रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा 6 से 14 वर्ष की आयु को मूल अधिकार बनाया गया? ये एक्चुअली छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। अगर बात करते हैं चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 के, तो इसके द्वारा लोकसभा तथा विधानसभाओं की सीटों की संख्या में 2026 तक कोई परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया। 89वां संविधान संशोधन 2003 की बात करते हैं तो इसमें अनुसूचित जनजाति के लिए पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की बात कही गई। और सत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे की बात कहते हैं तो इसके द्वारा राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के सदस्यों को शामिल किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 83, चक्रवात और अवस्थिति की बात करता है। चक्रवात मैच कर जाएगा भारत के साथ। प्रभंजन की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह मैच करेगा यूएसए के साथ। टाइफून मैच करेगा पूर्व एशिया के साथ और बिली बिलीज मैच करेगा ऑस्ट्रेलिया के साथ। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 84, कह रहा है कि पृथ्वी पर जल के वितरण के संबंध में किसका मिलान जो है वो गलत है। देखिए पृथ्वी के लगभग 71% भूभाग पर महासागरों का विस्तार है और उत्तरी गोलार्ध की तुलना में दक्षिणी गोलार्ध में इसका विस्तार जो है वो अधिक है। ध्रुवीय बर्फ एवं हिमानी 2.4% सही है, झील 0.009% सही है, नदियां 0.001% ये सही है, वायुमंडलीय जलपास 0.00005% ये गलत है। वायुमंडलीय जलवाष्प जो है वो 0.001% के लगभग है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे कह रहा है कि शीत ऋतु में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार के क्षेत्र में हल्की वर्षा जो है वो किस कारण से होती है? तो यह किस कारण से होती है? यह पश्चिमी विक्षोभ से होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। फिर है कि भारत में एल्युमिनियम का पहला कारखाना कहाँ लगाया गया था? तो भारत में एल्युमिनियम का पहला कारखाना जो है वो 1937 में जेके नगर पश्चिम बंगाल में लगाया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, JK Nagar. Next है क्वेश्चन नंबर 87, कह रहा है प्रकाश संश्लेषण की अंध प्रक्रिया मतलब डार्क रिएक्शन जो है वो कब होता है? तो डार्क रिएक्शन जो होता है वो रात और दिनों में जब तक N A D P H two plus उपलब्ध रहे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए डार्क रिएक्शन की खोज जो है वो कैल्विन नामक वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था और इसी के कारण इस रिएक्शन को कैल्विन साइकिल भी कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। डार्क रिएक्शन में एक्चुअली सी ओ टू और एच परमाणु जुड़कर ग्लूकोज का निर्माण करता है। नेक्स्ट है कि मानव शरीर में क्षुद्रांत के तीन संरचनात्मक भागों की लंबाई का कौन सा सही हास्य क्रम है? तो ये है शेषासन, मध्यान्ह और ग्रहणी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 89, कह रहा है इनमें से कौन जो है वो सबसे प्रबल ऑक्सीकारक है? तो सबसे प्रबल ऑक्सीकारक, सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक और सबसे अधिक क्रियाशील अधातु, ये सब कौन है? फ्लोरीन है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, फ्लोरीन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पुत्र। आगे कह रहा है कि उस दृष्टि दोष को क्या कहते हैं जिसमें किसी पदार्थ के एक तल में बिंदु केंद्र में दिखाई देते हैं जबकि दूसरे तल में बिंदु जो है वो केंद्र के बाहर दिखाई देते हैं। यह किसमें होता है? यह होता है अबिंदुकता में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। और इस दोष का जो मुख्य कारण होता है वो कॉर्निया का पूर्णतः गोल नहीं होना होता है और इस दोष को दूर करने के लिए बेलनाकार लेंस का प्रयोग जो है वो किया जाता है।
आगे कह रहा है कि इनमें से किन्हें जो है वो दो बार नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। मैडम क्यूरी को मिला है, जॉन बॉर्डिन को भी मिला है, फ्रेडरिक सेंगर को भी मिला है। अब तक कुल चार व्यक्तियों को दो बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, लेकिन सी वी रमन को एक ही बार मिला है 1930 में रमन प्रभाव के लिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे कह रहा है कि अफ्रीकी आर्थिक आयोग का मुख्यालय कहाँ है? अफ्रीकी आर्थिक आयोग का मुख्यालय जो है वो आदिस अबाबा में है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। बगदाद की अगर बात करते हैं तो पश्चिमी एशिया आर्थिक आयोग का मुख्यालय बगदाद में है। काहिरा की बात करते हैं तो अरब लीग का मुख्यालय काहिरा में है और जिनेवा में तो बहुत सारे का मुख्यालय है, जैसे कि डब्ल्यू टी ओ हो गया, U N C T A D हो गया, गैट हो गया, यूरोपीय आर्थिक समुदाय हो गया, ये सब का मुख्यालय जो है वो जिनेवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन जो है वो गलत है। एक साइड देश है, दूसरे साइड संसद के नाम दिए गए हैं, ठीक है। कह रहा है रूस यूमा सही है, जापान डाइट सही है, इजराइल स्टोटिंग नहीं है। इजराइल के संसद का नाम नेसेट है, नॉर्वे के संसद का नाम जो है वो स्टोटिंग है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 96, सुमेलित करने के लिए कह रहा है। कानून की आत्मा, कानून की आत्मा जो है वो मानसिकू की रचना है, तो यह जो है वो टू के साथ मैच करेगा। इसी पुस्तक में इन्होंने शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत जो है वो दिया था। फिर कह रहा letters on English, letters on English की अगर बात करते हैं तो यह वॉल्टेयर की रचना है। राइट्स ऑफ मैन की अगर बात करते हैं यह टॉम स्पेन की रचना है और डिवाइड कॉमेडी जो है वो दाते की रचना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 97, कह रहा है कि स्टाम्प एक्ट जो है वो कब पारित हुआ था? तो जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे ग्रेन बिले, उन्होंने ही 1765 में स्टाम्प एक्ट पारित किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 98, क्वेश्चन नंबर 98 का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी 44.5। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन जो है वो गलत है, यह पूछ रहा है। एक साइड देश के नाम दिए गए हैं, दूसरे साइड राष्ट्रीय खेल के नाम दिए गए हैं। यूएसए बेसबॉल सही है, चीन टेबल टेनिस सही है, कनाडा आइस हॉकी सही है, नेपाल जो है वो तीरंदाजी ये गलत है क्योंकि नेपाल का राष्ट्रीय खेल जो है वो डंडी बियो है और भूटान का राष्ट्रीय खेल तीरंदाजी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे कह रहा है चाइना कप जो है वो किस खेल से संबंधित है? तो चाइना कप का संबंध जो है वो जिम्नास्टिक से है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जिम्नास्टिक से है। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.